नमस्कार, मैं Anurag Kaushik public Asia news channel पर आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूँ दीपावली की शुभकामनाओं के साथ। दीपावली का पर्व आपको और आपके परिवार को कल्याणकारी हो, परमपिता परमेश्वर से हम प्रार्थना करते हैं। शुभं करोति कल्याणम आरोग्यम धन संपदा शत्रु बुद्धि विनाशाय दीप ज्योतिर्नमोस्तुते। अर्थात दीपक की ज्योति यानी उसके प्रकाश को नमस्कार, जो शुभता, स्वास्थ्य और समृद्धि लाता है और जो शत्रुतापूर्ण भावनाओं को नष्ट कर देता है, ऐसे दीपक अर्थात उसकी ज्योति के प्रकाश को नमस्कार। दीप ज्योति पर ब्रह्म दीप ज्योति जनार्दन दीपो हरतु मे पापम दीप ज्योतिर्नमोस्तुते। अर्थात दीपक की ज्योति के प्रकाश को नमस्कार। दीपक की ज्योति का प्रकाश जो कि सर्वोच्च ब्रह्म का प्रतिनिधित्व करती है। दीपक की ज्योति का प्रकाश जनार्दन यानी श्री हरि विष्णु का प्रतिनिधित्व करती है। ऐसे दीपक की ज्योति का प्रकाश मेरे सभी पापों को दूर करे। ऐसे दीपक की ज्योति के प्रकाश को मेरा सादर प्रणाम है। मित्रों, क्या आप जानते हैं सृष्टि के आदिकाल से अब तक चारों युगों यानी सतयुग, त्रेता, द्वापर और कलयुग में किसी न किसी रूप में दीपावली मनाई जाती रही है और इन्हीं चारों युगों से जुड़े हैं हमारे सनातन संस्कृति के पांच महापर्व। ये पांच महापर्व हैं धनतेरस, जिसका संबंध सतयुग से है, छोटी diwali, इसका संबंध त्रेता युग से है, बड़ी दीपावली, इसका भी संबंध त्रेता युग से है, गोवर्धन लीला द्वापर युग से संबंधित है और अन्नकूट भी द्वापर युग से संबंधित है। आज मैं आपको बताऊंगा प्रत्येक युग में मनाई जाने वाली दीपावली और उसके स्वरूप के विषय में, दीपावली मनाने की परंपरा का प्रारंभ कैसे हुआ इसके विषय में। आज का शीर्षक है हर युग में मनाई जाती रही है दीपावली। जी हाँ, यह सत्य है। हम हमारी सनातन संस्कृति की मान्यता के अनुसार चारों युगों से ही दीपावली अर्थात दीपोत्सव मनाते चले आ रहे हैं। सर्वप्रथम सतयुग की दीपावली अर्थात धनतेरस।
सर्वप्रथम दीपावली तो सतयुग में ही मनाई गई थी। प्रसंग है, जब देवता और दानवों के मध्य दोनों की सहमति से समुद्र मंथन किया गया था और जिसके परिणाम स्वरूप चौदह रत्नों की भी प्राप्ति हुई थी, जिनमें क्रमशः हलाहल विष, कामधेनु गाय, उच्चैश्रवा घोड़ा, ऐरावत हाथी, कौस्तुभमणि, कल्पवृक्ष, रंभा अप्सरा, देवी लक्ष्मी माँ, वारुणी अर्थात मदिरा, चंद्रमा, पारिजात वृक्ष, पांचजन्य शंख। यहाँ मैं एक महत्वपूर्ण बात आपको बतलाना चाहता हूँ। माता लक्ष्मी समुद्र राज की पुत्री हैं और शंखराज उनके सहोदर छोटे भाई हैं। इस कारण से ऐसी मान्यता है कि जहाँ पर माता लक्ष्मी का वास होता है, वहाँ पर शंख भी रखना अति आवश्यक होता है। इसी कारण से किसी भी पूजा में शंख को माता लक्ष्मी की विशिष्ट कृपा प्राप्ति हेतु बजाया जाता है। भगवान धन्वंतरी और अमृत कुंभ। कार्तिक मास कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि अर्थात धनतेरस को ही भगवान श्री धन्वंतरी अमृत कुंभ कलश के साथ प्रकट हुए। नारायणांशो भगवान स्वयं धन्वंतरिर्महान पुरा समुद्र मथने समुत्थतो महोदधे सर्ववेदेषु निष्णातो मंत्रतंत्र विशारदः शिष्यो हि वेन ते यस्य शंकरस्योपशिष्यकः। ब्रह्मवैवर्त पुराण, श्री कृष्ण जन्मखंड। प्राचीन काल में समुद्र मंथन के समय सभी वेदों में निष्णात मंत्र तंत्र विशारद वैनतेय के शिष्य और शंकर के उपशिष्य के रूप में स्वयं भगवान नारायण के अंश के रूप में भगवान धन्वंतरी महोदधि से प्रकट हुए और इसी कारणवश आरोग्यता तथा स्वास्थ्य के आदि देव धन्वंतरी जी की जयंती से इन पंच महापर्वों का शुभारंभ होता है। अर्थात कार्तिक मास कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि से, जिसको हम धनतेरस के नाम से बुलाते हैं। अब क्योंकि आरोग्य के देवता भगवान धन्वंतरी जी अमृत कलश यानी कि स्वर्ण पात्र को लिए हुए प्रकट हुए और इसी समुद्र मंथन से बहुमूल्य रत्न आभूषण भी प्राप्त हुए थे, तो संभवतः इसी कारण से धनतेरस के शुभ अवसर पर नए धातुओं के बर्तन तथा चांदी के बर्तन और आभूषणों की खरीद कर उनको पूजन करने से घर में सुख समृद्धि, ऐश्वर्य और संपन्नता का वास होता है। इसी मान्यता ने भी जन्म लिया और यह मान्यता परंपरा के रूप में बन गई।
पौराणिक कथा के अनुसार देव दानवों के समुद्र मंथन से प्राप्त अकूत धन, चौदह प्रकार की संपदा, बहुमूल्य रत्नों को प्राप्ति के परिणाम स्वरूप देवताओं ने सर्वप्रथम दीप जलाकर दीपोत्सव मनाया था, अपनी प्रसन्नता को प्रकट किया था और यही थी सतयुग की सर्वप्रथम दीपावली। धनतेरस को ही मृत्युदेव यमराज की भी पूजा का विधान है तथा धन के देवता कुबेर जी की भी पूजा का विधान है। अब मैं आपको बताने वाला हूं विभिन्न राशि वाले जातकों के लिए धनतेरस को किए जाने वाले भिन्न भिन्न उपाय। प्रारंभ मेष राशि। मेष राशि वाले जातक धनतेरस के दिन अपने घर के मुख्य द्वार पर दाहिनी ओर सरसों के तेल का दीपक दो साबुत फूल वाली लौंग डालकर जला दें। इससे आर्थिक स्थिति में सुधार होगा और उन्नति के भी नवीन सुअवसर प्राप्त होंगे। वृक्ष राशि। वृक्ष राशि वाले जातक धनतेरस के दिन पीपल के पांच साबुत पत्ते लें और उन पे पीले चंदन से या पीली हल्दी से स्वयं अपने हाथों से रंग कर किसी बहते हुए पानी में जल प्रवाह दें। इससे अनावश्यक धन खर्च होना कम हो जाएगा। मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले जातक धनतेरस के दिन बरगद के वृक्ष से पांच फल लाएं और उनको लाल चंदन में रंग कर किसी कोरे लाल वस्त्र में कुछ सिक्कों के साथ बांधकर अपने घर में अपना अथवा दुकान में मुख्य द्वार के पास किसी कील पर लटका दें। इससे अनावश्यक धन खर्च होने की संभावना बहुत कम हो जाएगी। कर्क राशि। कर्क राशि वाले जातक धनतेरस के दिन शाम के समय पीपल वृक्ष के समीप तेल का पंचमुखी दीपक जलाएं। इससे धन प्राप्ति होने की संभावनाएं बढ़ेंगी, साथ ही आय के नए साधन भी मिलने की संभावनाएं बढ़ जाएंगी। सिंह राशि। सिंह राशि वाले जातक धनतेरस के दिन गाय को हरा चारा डालें और साथ में यह भी सदप्रयास करें कि गौ माता को मैं निरंतर हरा चारा डालने का प्रण लेता हूं। कन्या राशि। कन्या राशि वाले जातक धनतेरस के दिन दो कमल गट्टे लेकर माता लक्ष्मी के चरणों में अर्पित कर दें अथवा लक्ष्मी नारायण मंदिर में भगवान लक्ष्मी नारायण के स्वरूप के पास रख दें। इससे आपके परिवार में धन और धान्य दोनों में स्थिरता आएगी। तुला राशि। तुला राशि वाले जातक धनतेरस के दिन शाम को लक्ष्मी माँ के मंदिर में जटा वाला नारियल चढ़ाएं। इससे पुराने चले आ रहे कर्ज और आपकी परेशानियों से आपको मुक्ति मिलेगी और साथ ही धन धान्य में भी वृद्धि होगी। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले जातक धनतेरस के दिन शमशान के कुएं या नल या टंकी से जल लाकर किसी पीपल के वृक्ष पर उसको चढ़ा दें।
इससे कर्ज से मुक्ति मिलेगी, आर्थिक उन्नति होने की भी संभावनाएं बढ़ेंगी। धनु राशि, धनु राशि वाले जातक धनतेरस के दिन गूलर वृक्ष के 11 पत्तों को मौली यानी कि कलावे से लपेटकर किसी भी वट वृक्ष पर बांध दें। आर्थिक स्थिति में स्थायित्व आएगा। मकर राशि, मकर राशि वाले जातक आप धनतेरस के दिन आंखें के पौधे की रुई का दीपक जलाएं। संध्या के समय किसी तिराहे पर उसको रख दें। इससे आर्थिक समस्याओं से मुक्ति मिलने की पूर्ण संभावनाएं हैं। कुंभ राशि, कुंभ राशि के जातक धनतेरस की रात में पूजन करने वाले स्थान पर ही रात्रि जागरण करें तो जीवन में स्थायी रूप से सुख समृद्धि का वास होगा। मीन राशि, मीन राशि वाले जातक घर के बाहर या किसी मंदिर में केले के दो पौधे लगाएं और साथ ही उनकी देखभाल भी करें, किंतु ध्यान रहे यदि उन पौधों पर कभी फल लगे तो उनको आपको खाना नहीं है। ऐसा करने से माता लक्ष्मी की आप पर कृपा बनी रहेगी। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं त्रेता युग की दीपावली के बारे में, अर्थात छोटी दीपावली और बड़ी दीपावली। त्रेता युग के राम, जी हां, त्रेता युग की पहचान भगवान श्री राम के नाम से अधिक होती है, जिन्होंने महाबली राक्षस राज रावण को पराजित किया, उसका संहार किया और 14 वर्ष वनवास में बिताकर अपनी अयोध्या नगरी में माता सीता और छोटे भाई लक्ष्मण के साथ लौट आए। अपने आदर्श प्रभु श्री राम के आगमन की बाट जो रहे सभी नगरवासियों ने उनका उस समय संपूर्ण अयोध्या नगरी को दीपमालाओं से सजाकर और उनके स्वागत का आयोजन किया। यही दीप प्रज्वलन अंधकार पर प्रकाश की विजय का प्रतीक दीप पर्व बन गया। दूसरा पावन पर्व छोटी दीपावली, रूप चतुर्दशी अथवा नरक चौदस भी कहलाता है। ऐसी मान्यता है कि इस दिन अहोई माता के समीप रखे हुए कलश के जल से स्नान करने से व्यक्ति की स्किन डिजीज यानी कि फोड़े फुंसी जैसी चर्म व्याधियों से रक्षा होती है। संध्या काल के समय दक्षिण दिशा में घर के बाहर नाली की ओर तेल का चौमुखी दीपक जलाने से उस घर की यम देवता स्वयं रक्षा करते हैं। दीपावली, इस दिन विघ्नहर्ता भगवान श्री गणेश एवं धन की देवी माता लक्ष्मी जी की पूजा उपासना की जाती है। दीपावली को रोशनी का पर्व भी कहते हैं। इस दिन भगवान श्री राम लंका पर विजय प्राप्त कर कर अयोध्या लौटे और इसी खुशी में अयोध्या वासियों ने दीपक जलाए, हर्ष और आनंद से अतिरेक भगवान श्री राम का दिव्य स्वागत किया। दीपावली का ये त्योहार देश एवं विदेशों में भी बहुत धूमधाम से मनाया जाता है।
आइए थोड़ा भगवान का नाम उच्चारण करते हैं और बढ़ते हैं आगे की ओर। श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम। दीन दयाल विरदु संभारी, हरहु नाथ मम संकट भारी। श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम। कहूँ सुग्रीव सुनहु हनुमंता, बिनु हरि कृपा मिलहि नहीं संता। श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम। जय श्री सिया राम। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं दीपावली पर किए जाने वाले कुछ सात्विक उपाय। कहा जाता है कि दीपावली की रात में सोना भाग्य को सुलाने के समान होता है, इसलिए रात्रि जागरण कर मां लक्ष्मी का पूजन, भजन, कीर्तन और आराधना करनी चाहिए। माता लक्ष्मी की प्रतिमा को गणेश जी की प्रतिमा के दाहिनी ओर रखकर पूजना चाहिए। पूजन के बाद माता लक्ष्मी जी के सामने मिट्टी का बड़ा दीपक लेकर उसको सरसों के तेल से परिपूर्ण कर दें। उसमें तेल इतना होना चाहिए कि वो सारी रात जलता रहे। मोटी रुई की फूल बाती बनाइएगा और उसको उस तेल में डालकर प्रज्वलित कर दें। उसको ऊपर से किसी कच्ची मिट्टी की सराई, मिट्टी की प्लेट जैसी एक बाजार में मिलती है, उससे उल्टा करके ढांप दें। प्रातः उस कच्ची सराई में काली स्याही जम जाएगी। आप उसको किसी छोटी डिबिया में भर कर रख लें। उसको पूरे वर्ष कभी भी आपके कोई मानसिक तनाव हो उसको आप नेत्रों में लगाइए, लाभ होगा। नेत्रों की सफाई के लिए या कोई नेत्र दोष का अनुभव हो तो उसको सलाई से नेत्रों में लगाइएगा। इसके साथ ही यदि उसी स्याही को बालक और बालिका को बुरी नज़र से बचाने के लिए आप मस्तक पे लगाएं, कान के पीछे लगाएं, तो ये उसमें भी काम करेगी। चांदी का बना हाथी घर में लाकर रखें।
इसके साथ ही पीली कौड़ियों को हल्दी से रंगे, ये माता लक्ष्मी की प्रतीक होती हैं। उसमें कुछ सफ़ेद कौड़ियां मिलाएं और घर के धन स्थान में रख दें। गोमती चक्र भी पूजन में माता रानी को चढ़ाइएगा और बाद में उसको अपने धन स्थान पर कौड़ियों के साथ ही रख दीजिएगा। एक चांदी का छोटा सा घड़ा, जिसे देसी भाषा में गड़वी कहते हैं, उसमें कुछ मिले जुले सिक्के डालें और अपने धन स्थान में रखें। मंगल कलश, जी हाँ, लोटा, उसमें कलावा बांधिए, रोली के स्वास्तिक बनाइए, आम के पत्ते उसमें लगाकर उसके ऊपर जटा पानी वाला नारियल को भी रोली चंदन लगाकर चुन्नी उड़ाकर स्थापित कर दें। घर के मुख्य द्वार सहित मुख्य स्थानों पर भी रंगोली बनाएं। पूजन में सात या नौ बत्तियों वाला दीपक भी जलाने से लाभ होगा। राजा दशरथ भगवान श्री राम को राम नाम से बुलाते थे। माता कौशल्या भगवान श्री राम को रामभद्र कहकर बुलाती थी। रानी केकई रामचंद्र कहकर बुलाती थी और ऋषि वशिष्ठ पुकारते थे भगवान श्री राम को वेदस, और अन्य मुनिजन उनको रघुनाथ के रूप में पुकारते थे। माता सीता पुकारती थी नाथ, और समस्त अयोध्या वाली पुकारा करते थे सीतापति। और इससे ही श्लोक बन गया, श्री रामाय रामभद्राय रामचंद्राय वेद से रघुनाथाय नाथाय सीताया पतये नमः। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं द्वापर युग की दीपावली के बारे में, जिनको आज हम गोवर्धन, अन्नकूट और भाई दूज के त्योहार के रूप में मनाते हैं। जानिएगा, द्वापर युग की प्रथम दीपावली अर्थात गोवर्धन और अन्नकूट द्वापर युग के महान कूटनीतिज्ञ, सफल राजनीतिज्ञ एवं श्रेष्ठतम योगेश्वर भगवान श्री कृष्ण की लीलाओं का प्रत्यक्षदर्शी रहा है द्वापर युग। अतः द्वापर युग की प्रथम दीपावली प्रभु श्री कृष्ण के बाल्यकाल से संबद्ध है। प्रसंग है इंद्रमान का भंग, अर्थात गोवर्धन पर्वत पूजन। इसको दूसरों शब्दों में यदि हम कहें तो समूह के सम्मुख व्यक्ति की पराजय का उत्सव। संघे शक्ति युगे युगे, अर्थात एक होकर रहने में ही शक्ति होने की प्रेरणा देता हुआ प्रभु श्री कृष्ण का गोवर्धन पर्वत को अपनी कनिष्ठिका उंगली पर धारण कर इंद्र मान भंग करने की लीला का वर्णन। अपनी इस जीत और इंद्र की हार की प्रसन्नता को उस समय दीप प्रज्वलन कर प्रकट किया था मथुरा वासियों ने, गोकुल वासियों ने, ब्रजवासियों ने मिलकर ऐसा उत्सव मनाया।
प्रभु की यह समाजवादी लोकतांत्रिक भावना केवल वर्गविहीन मानव समाज तक ही सीमित नहीं थी, वरन उनकी इस लीला में संपूर्ण पशु जगत भी सम्मिलित था। इस लीला के माध्यम से श्री कृष्ण ने उस समय क्रांतिकारी निर्णय लेकर प्रकृति संरक्षण की परंपरा का शंखनाद भी किया था और इसी के साथ बनी थी गोवर्धन पूजा के रूप में अन्नकूट की परंपरा, क्योंकि उस समय जिसके घर में जो चीज उपलब्ध हुई भोजन के लिए वही लाकर बनाई गई। कूट का अर्थ है पर्वत, अर्थात भोज्य पदार्थों का ढेर, खाद्य पदार्थों की प्रचुरता, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण और हलधारी श्री बलराम जी कृषि के ही तो देवता हैं। उनके द्वारा प्रारंभ की गई अन्नकूट की परंपरा आज भी दीपावली के इन पंच महापर्वों का अंग बनी हुई है, जिसको दीपावली से अगले दिन प्रतिपदा के दिन मनाया जाता है। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं द्वापर युग की ही द्वितीय दीपावली, अर्थात जिसको आज हम भैया दूज के रूप में मनाते हैं। प्रसंग है भगवान श्री कृष्ण के विवाह के बाद का, जब प्रभु श्री कृष्ण अपनी पत्नी सत्यभामा के लिए पारिजात वृक्ष को स्वर्ग से धरती पर लेकर आए थे और उन्होंने नरकासुर राक्षस का वध भी किया था। यह दीपावली से एक दिन पूर्व मनाया जाता है, जिसको नरक चौदस, नरक चतुर्दशी या रूप चतुर्दशी भी कहा जाता है। अमावस्या के तीसरे दिन अर्थात अन्नकूट से अगले दिन इसको मनाया जाता है। और भैया दूज का महापर्व, इस परंपरा का प्रारंभ श्री भगवान श्री कृष्ण ने अपनी बहन द्रौपदी के भोजन के आमंत्रण को स्वीकार कर उनके घर भोजन किया था। उस समय बहन ने भाई से पूछा कि भैया क्या बनाऊं, क्या जीमोगे? तो भगवान श्री कृष्ण बोले, अरे बहना, कल अन्नकूट में तरह तरह के स्वादिष्ट भोजन को खा खा कर पेट भारी हो गया, आज तुम केवल खिचड़ी ही बना लो। और प्रारंभ हुआ अन्नकूट की परंपरा का। तो अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कलयुग की दीपावली। जी हाँ, कलयुग में हम प्रारंभ से ही कुछ ऐसे ऐतिहासिक कारण रहे जिनके कारण दीपोत्सव उस समय लोगों ने मनाया, जिनमें का मैं क्रमशः वर्णन करने का प्रयास कर रहा हूं। क्षमा प्रार्थी हूं, इसमें कुछ आयोजन छूट सकते हैं, लेकिन मुख्य जो है वो मैं आपको बताने का प्रयास करूंगा। सम्राट विक्रमादित्य का राज्याभिषेक दीपावली के दिन हुआ था।
उस समय दीपावली का स्वरूप दीप जलाकर प्रकट कर प्रसन्नता को अभिव्यक्त किया गया था उस समय के लोगों के द्वारा। ईसा पूर्व चतुर्थ शताब्दी में कौटिल्य का अर्थशास्त्र के अनुसार कार्तिक अमावस्या के अवसर पर संपूर्ण मंदिरों में और सभी घाटों के किनारे पर दीप जलाए जाते थे। लोग प्रसन्नता को प्रकट करते थे दीप जलाकर। स्वामी राम तीर्थ का जन्म और उनका निर्माण अर्थात जल समाधि दोनों ही संयोगवश दीपावली के ही दिन हुए थे। आर्य समाज के संस्थापक स्वामी दयानंद सरस्वती का निर्वाण दिवस दीपावली। जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर महावीर स्वामी का निर्वाण दिवस दीपावली का था। इन सभी देदीप्यमान ज्योतियों ने अपनी आत्म ज्योति को परम ज्योति से मिलन के लिए इसी दिन यानी कि दीपोत्सव को चुना और सदा के लिए अमर हो गए, जो आज भी सारे संसार को अपने ज्ञान के प्रकाश से प्रकाशित कर रहे हैं। मां काली के रूप में जब राक्षसों के वध के बाद माता का क्रोध कम नहीं हुआ, तब भगवान श्री शिव शंकर स्वयं माता के चरणों में लेट गए थे। उनके शरीर का स्पर्श पाकर ही देवी महाकाली का क्रोध समाप्त हुआ था। इसी की याद में माता की शांत स्वरूप यानी कि लक्ष्मी माता के पूजन का विधान प्रारंभ हुआ। इसलिए इस रात्रि को ही काली माता की पूजा करने की भी परंपरा चल पड़ी। 500 ईसा वर्ष पूर्व की मोहनजोदड़ो हड़प्पा सभ्यता के प्राप्त अवशेषों में मिट्टी की एक मूर्ति के अनुसार उस समय भी diwali मनाई जाती थी। उस मूर्ति में एक मातृ देवी के दोनों ओर दीप जलते दिखाई देते हैं। अमृतसर के स्वर्ण मंदिर का निर्माण भी दीपावली से ही शुरू हुआ था। अंतिम मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर के समय दीपावली को उत्सव के रूप में मनाया जाता था, जिसमें हिंदू और मुस्लिम दोनों ही भाग लेते थे। शाह आलम द्वितीय उसके समय में भी शाही महलों को दीपों से सजाया जाता था और लाल किले में इस दीपोत्सव को दोनों ही समुदायों के साथ भाग लेकर उत्साह के साथ मनाया जाता था। तो ये थी पंच महापर्वों की दीपावली उत्सव मनाने की छोटी सी जानकारी। तो बने रहिएगा हमारे साथ Public Asia News चैनल पर देश विदेश की ताज़ा खबरों के लिए। धन्यवाद, नमस्कार, जय श्री सियाराम। दीपोत्सव की हार्दिक मंगल कामनाओं के साथ जय जय श्री सियाराम।